नमस्कार, आप सभी का स्वागत है punjab kesari dot com में और आप देख रहे हैं हमारी स्पेशल स्टोरी। भारतीय क्रिकेट टीम के प्लेयर रविंद्र जडेजा की राजनीति में एंट्री को लेकर कयासों का दौर शुरू हो गया है। गुजरात विधानसभा चुनाव में रविंद्र की पत्नी रिवाबा जडेजा को सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी रण में उतारा है। रिवाबा ने आज पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं की मौजूदगी में जामनगर सीट से अपना नामांकन दाखिल किया। इस दौरान चर्चा का केंद्र रविंद्र जडेजा रहे। वह भगवा रंग के कुर्ते में थे, जिसे देखकर कयास लगाए जाने लगे हैं कि वह आने वाले दिनों में भगवा पार्टी में शामिल हो सकते हैं। रविंद्र जडेजा भी गुजरात चुनाव में प्रोएक्टिव नजर आ रहे हैं। बीते दिन जामनगर में अपनी पत्नी रिवाबा जडेजा के लिए वह प्रचार करते हुए नजर आए। उन्होंने लोगों से रिवाबा के पक्ष में मतदान करने की अपील की थी। इस सीट पर सभी की नजर टिकी हुई है। इसका मुख्य कारण है सत्तारूढ़ भाजपा ने मौजूदा विधायक धर्मेंद्र सिंह जडेजा का टिकट काटकर रिवाबा को मैदान में उतारा है। लेकिन मजेदार बात यह है कि भावी रिवाबा के खिलाफ रविंद्र जडेजा की बहन नैनाबा जडेजा मैदान में है। नैनाबा कांग्रेस की ओर से चुनावी दंगल में उतरे भूपेंद्र सिंह जडेजा के समर्थन में प्रचार कर रही हैं। भाजपा पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि महंगाई ने जनता की कमर तोड़ दी है। साथ ही उन्होंने भाजपा के विकास के दावों को सिरे से खारिज करते हुए कहा कि कोई विकास नहीं हुआ है। नैनाबा ने यह भी दावा किया कि कांग्रेस को जनता का समर्थन प्राप्त है, सभी चाहते हैं कि कांग्रेस सत्ता में आए। इन सभी बातों और कांग्रेस के समर्थन से ये तो जगजाहिर हो चुका है कि जडेजा परिवार आपस कलह से घिरा हुआ है। हालांकि इन बातों पर विराम गुजरात की जनता अपने मत से ही लगा सकती है। आपको बता दें कि राज्य की एक सौ बयासी सीटों के लिए मतदान दो चरणों में एक दिसंबर और पांच दिसंबर को होंगे और नतीजे आठ दिसंबर को घोषित होंगे। गुजरात में मुख्य रूप से भाजपा, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच मुकाबला होना है। फिलहाल इस खास स्टोरी में इतना ही। ऐसी ही तमाम खबरों को देखने के लिए देखते रहिए punjab kesari dot com.